Hello दोस्तों, दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज की जो वेकेंसी आपके सामने ले के आया हूँ, जो आपने देखा है, खाद विभाग की तरफ से जी हाँ, ये बहुत ही अच्छी वेकेंसी निकल के आ रही है, बहुत ही अच्छी अपडेट है पूरी अपडेट को ध्यान से सुनिएगा थोड़ा से एक बार इसको देखिएगा तबी समझ में आपाएगी एस बेल एस इसमें एक्जेक्यूटिव और नॉन एक्जेक्यूटिव के लिए दोनों के लिए ही वेकेंसी बहुत ही अच्छी निकल के आ रही है कैसी कैसे आपको इसमें फॉर्म एपलाई करना है करना चाहिए नहीं करना चाहिए आगे इसमें बढ़ना चाहिए नहीं बढ़ना चाहिए सभी के बारे में बात करेंगे बिल्कुल तसल्ली से बात करेंगे दोसों zone wise recruitment है ये particular जैसे चार जोन है north, east, west, south इन चारो जोनों के हिसाब से vacancy आई हुई है particular जो है vacancy है ये 5000 plus vacancy है जी हाँ ये 5000 plus vacancy है ये ऐसी vacancy junior engineer किसी भी non executive के लिए बहुत ही कम निकल पाती है आपको पता है अगर recruitment ज़्यादा होता है तो competition भी कम हो जाता है जब recruitment कम होता है तो competition ज़्यादा हो जाता है तो मेरी आपसे personally suggestion रहेगा कि आप इसको apply जरूर करजिएगा at least इसके साथ साथ इसको apply कैसे करना है आपको और कौन-कौन सी branches इसमें eligible है सबसे पहले तो मैं आपको एक clear कर दूँ कि इसमें freshers और जो जिनका result आ चुका है final year 2022 में pass out हुए है वो इसमें 100% eligible है जी है आप eligible है criteria बहुत ही अच्छा है सभी इसमें eligible है सभी के लिए इसी लिए मैंने अपनी screen पे लिख रखा था thumbnail पे आपको देखा होगा 2022, pass out 2021, 2020, 2019, 2018 सभी मैंने mention कर रखा था तो वीडियो को अभी भी ध्यान से देखिएगा तो इसमें कौन-कौन कहां-कहां eligible है अगर starting से ले लेते हैं सबसे पहले JE civil engineering अब इसमें कितनी vacancy है यह कौन सी zone के लिए है यह north zone के लिए और कितनी age कितनी मांगी है 28 मतलब investor eligible है इसे ही आप पैचांच जाये किजिए इसके साथ साथ इसमें salary जो रहने वाली है basic pay 34,000 के साब से start होगा और आपका initial page हो जाएगा वो जाएगा around 70 to 80,000 तो इसमें 34,000 से 1,34,000 के असपास रहने वाली है इसके साथ साथ जही electrical का भी safe criteria है electrical and mechanical engineering और यह stano के लिए कुछ vacancy 25 आई है और electric mechanical के लिए 28 आई है north zone में अगर आप देखेंगे journal accounts, technical, depot, hindi तो इसमें indirectly eligibility है diploma, b.tech और any graduate की तो अब इसके बाद आगई south zone के लिए vacancy, south zone में कोन-कोन eligible है जी, civil engineering same और उसमें भी salary criteria same है और south zone में अब इसमें हिंदी, depot, technical, technical में 27 vacancy है technical के बारे में भी जब education qualification पर पहुचेंगे तब मैं आपको इसके बारे में बता दूँआ next जो आगया आपका east zone, east zone में क्या बोला है इनोंने, east zone में बोला है civil engineering चाहिए, electrical, mechanical engineering चाहिए, s2 grade या फिर general accounts, technical depot, हिंदी सभी चाहिए और age कितना maximum, age कितनी मांगी है, 28 है, वो ही 27 और 28 के बीच में जी, इसके साथ साथ total vacancy अगर आप देखेंगे, जैसे zone wise के हिसाब से, जो east zone में आ रही है, 142 आ रही है अगर west zone में देखेंगे, तो west zone में जो vacancy निकल के आ रही है, जी, वो आ रही है, वो civil engineering, electrical वालों के लिए, वो ही 20 total vacancy number आप देखेंगे, 5 age में पूरा का पूरा mention कर दिया है ऐसे ही north east zone में भी कुछ vacancy निकल के आ रही है, आप इनको apply कर सकते हैं इसके साथ साथ कुछ और भी देखेंगे, आपने J.E. के लिए बहुत अच्छी vacancy है, अब इनके टम्स पढ़ लेते हैं, और ये कब से कब तक employment newspaper में आया है, जो की है employmentnews.gov.in पर अब इसका अगर हम एक बर पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या number of vacancy किसके लिए दी गई है, J.E. जो है junior engineer को किया गया है, AG assistant grade को किया गया, undergraduate को किया गया है, पूरा इनकोंने mention किया है अगर इसकी qualification देख लेते हैं, J.E. के लिए इन्होंने चाहिए जो civil वालों के लिए diploma in civil और diploma in civil engineering with one year experience और किया है अगर one year का experience है तो आपके लिए better होगा, otherwise नहीं भी है तो कोई problem नहीं है और ये कब दक चाहिए complimentary, ये 1,8,2,22 तक आपकी ये सारी चीज़े पूरी हो जानी चाहिए ऐसी mechanical, electrical और mechanical में भी same वो ही मांगा है, electrical and electronics या फिर mechanical engineering चलेगा इसके साथ साथ आपने जो AG3 में graduate degree in any discipline, इसलिए मैंने any graduate बोला था इस टैनों के लिए भी graduate degree और 40 word per minute का आपका record होना चाहिए typing का इसके साथ साथ अकाउंट्स वालों के लिए bachelor of commerce और technical के लिए क्या मांगा है BE, BTEC, food technology as well as science technology, agriculture, bio technology from a recognized board and university professionally is using computer और computer तो सभी के लिए mandatory है चाहिए इनोंने mention किया है और नहीं किया है अब यह AG3 डीपो में graduate in any discipline दोस्तों अगर जो बन्दा particular जैसे BTEC, civil, mechanical, electrical की branches है वो any graduate वाले में apply कर सकता है क्योंकि आप internal transfer करा सकते हैं और obviously जब आप जाएंगे तो आप senior designation पर ही transfer करा सकते हैं अब यह AG3 है हिंदी में तो इनोंने भी mention किया है अब इनोंने पूरा का पूरा आप देखेंगे इनोंने जो वेकेंसी पूरा बाइफिकेट की है पूरा बताया है जिस हिसाब से वो बहुत ही अच्छा है जैसे north zone वालों के लिए total vacancy अगर आप देखेंगे धाई अजार vacancy निकल के आ रहे है north zone वालों के लिए तो north zone से ही ज़्यादा क्योंकि अब obviously आप हिंदी देख रहे हैं तो maximum हिंदी वाले ही ज़्यादा eligible है अब आप reservation and relaxation में इनोंने कुछ mention किया है देखिए OBC वालों के लिए OBC वालों के लिए जो non criminal है उनको 3 साल का relaxation दिया है और जो general और पी डवलो जो general और उनके लिए कोई relaxation नहीं है और SCST वालों के लिए 5 साल का इनोंने relaxation दिया है as per government norms के हिसाब से अब इसमें आपका क्या रहेगा देखिए कुछ चीजे मैं आपको बता हूँ अगर आपको syllabus जाना देखिए इसका already syllabus सामने mention है but आपको book suggestion चाहिए या फिर आपको चाहिए कि आपको कैसे इसमें त्यारी करनी है तो मैं अपने experience के बिहाफ पे आपको बता सकता हूँ कि आपको किस तरीके से त्यारी करनी चाहिए या फिर अगर कोई interested हो सच में form submit करने में तो मैं आपकी help कर सकता हूँ क्योंकि उससे क्या होगा कि थोड़े सी आपकी help हो जाएगी लेनी हो लीजिएगा नहीं लेनी हो जाने दीजिएगा तो उसी भी आप पर अगर आपको book का suggestion चाहिए तो आप मेरे telegram channel पर follow कर सकते हैं क्योंकि मैं इसके related book already आपके जो link है वो मैंने डाल दिया है कि इससे related अगर आपको book चाहिए तो आपको link वहाँ से मिल जाएगा इसके साथ साथ आपको ये English language में आपको exam होगा उसके बाद reasoning ability और फिर उसके बाद numerical aptitude और चोथा जो होने वाला है आपका as per your जो भी आपका current affairs है या फिर आपके जो technical background है उससे अब ये phase 2 का examination होगा वो technical background से related होगा और जो any graduate वालों का होगा वो candidate applying for positive will have appeared in paper 1 तो दोस्तों इनमें कोई problem नहीं है ये आपने technical और इन्होंने already कुछ books भी suggest किये है आप देखेंगे कुछ books इन्होंने suggest किये है books नहीं इन्होंने suggest किया है मैं आपको books के लिए बोला हूँ अगर आपको books चाहिए तो आप comment section में type कीज़गा और plus मेरे telegram channel पे join हो जाईएगा मैं वहाँ आपको इसका books का आपको format या free में जो book provide हो सकती है जादा से जादा वो provide करने की कोशिस करूँगा आपकी help के लिए मर्जी आपकी है इसके साथ साथ जो दूसरा point है वो काम के लिए यही रहने वाल है कि candidate if applying in any zone eastern northern और southern और eastern a candidate can apply for any one of the post दोस्तो आप a candidate can apply any one zone दोस्तो एक candidate एक ही zone के लिए apply कर सकता है और एक candidate single post के लिए ही apply कर सकता है दुबारा सुन लिजे एक single candidate अगर उसने north zone से submit कर दिया है तो वो south zone से उसको apply नहीं क कर सकता है इसके साथ साथ अगर उसने civil के लिए बढ़ दिया है या फिर mechanical के लिए तो एक ही post के लिए apply कर सकता है इसी के साथ साथ इन्होंने कुछ exam centers भी बताए हैं सो centers के देखिए all India में हर जगा ही center होने वाले हैं इनके कोई problem वाली बात नहीं है तो आप देख सकते हैं कि जो भी है all India में मेरे हिसाब से तो मैंने जो पढ़ा है जितना तो सभी जगा इनके center मिले ही है अब आप देखेंगे procedure of applying online तो total apply का procedure है उसका link भी मैं description में दे दूँगा अब कर लेते हैं इसकी fees की बात तो इसके से पहले schedule की बात कर लेते हैं उसकी बात fees की इसकी बात इसकी अगर fees की भी बात कर लें तो applying application fees जो रखी है वो 500 रूपीज रखी है और 500 रूपीज डारेक्ली आपको bank से pay करनी है और ऐसा नहीं है कि किसी भी SCST and woman candidate for free application fee दोस्तों ये from payment of application fee दोस्तों आपको fees तो जमा करनी होगी बट हो सकता है कि आपकी reimburse हो जाए तो आप देख सक सकते हैं इसको और उन्होंने कुछ annexures भी दी है अगर आप इन criteria या फिर इन जो particular norms से SCST के लिए तो उनको आप देख सकते हैं इसी के साथ साथ आपको मैं अपना बता दू कि अगर आपको इसका book का suggestion चाहिए कौन सी book आपको इसके लिए best रहेगी तो आप मेरे telegram channel के साथ ज इद आपको आपको मैं इसकी जञें